जनपद में तेजी के साथ डेंगू के मरीजों में इजाफा हो रहा है। गुरुवार को तीन और डेंगू मरीज मिले, कुल मरीजों की संख्या बाईस हो गई है। वहीं मलेरिया विभाग की टीम मरीजों के घर पहुंचकर एंटी लार्वा का छिड़काव करते हुए परिवार के सदस्यों का नमूना भी ले रहा है। ऐसे में स्वास्थ्य विभाग सहित अन्य संबंधित विभागों द्वारा आमजन को जागरूक करते हुए अपने आसपास गंदे पानी के ठहराव को तत्काल प्रभाव से नष्ट करने की अपील की जा रही है। इस संबंध में सिटी वन संवाददाता से बात करते हुए मुख्य चिकित्सा अधिकारी डॉक्टर आशुतोष कुमार दुबे ने बताया।
मच्छर जनित बीमारी है और एक मच्छर के काटने पर एक वायरल संक्रमण होता है, उसकी वजह से शरीर में परिवर्तन होते हैं, तेज़ बुखार आता है और रक्त में प्लेटलेट्स की कमी होती है। बुखार के अगर लक्षण की बात करें तो बुखार बहुत तेज़ आता है और जो अमूमन पैरासीटामॉल टैबलेट खाने से उतरता नहीं है। मरीज इसमें गंभीर शिकायत ये करता है, आँख की पुतलियों के पीछे दर्द होता है और ये बुखार तीन से पाँच दिन में स्वतः घट जाता है। व्यक्ति को इसमें खूब पानी पीना चाहिए, बुखार को बढ़ने नहीं देना चाहिए, पानी की पट्टी रखना चाहिए और पूरी तरह से अपने शरीर को देखते रहना चाहिए। कभी-कभी इसमें जो है शरीर के पर लाल चकत्ते या दाने पड़ जाते हैं, नाक से, आँख से, कान से या मुंह से या अन्य हमारे जो द्वार हैं उनसे जो है रक्त स्राव हो सकता है। ऐसी स्थितियों में गंभीर मर्ज होने की संभावना होती है। तत्काल।